जै येशु प्रभु येशु मसी के मधुर और जलाली नाम में हम आपका येशु दरबार अराधना में स्वागत करते हैं और आज की अराधना आपके लिए अनुग्रे का कारण ठेरेगी जै येशु जै येशु आज हम परमेश्व के बचन योना से लेते हैं योना का पहला अध्या है यहोवा का ये बचन अमित्य के पुत्र योना के पास पहुँचा उठकर उस बड़े नगर नीन्वे को जा और उसके बुरुद प्रचार कर क्योंकि उसकी बुराई मेरी द्रस्टी में बढ़ गई है परंत योना यहोवा के सम्मुख से तर्शीश को भाग जाने के लिए उठा और याफा नगर को जाकर तर्शीश जाने वाला एक जहाज पाया और भाड़ा देकर उस पर चड़ गया कि उनके साथ यहोवा के सम्मुख से तर्शीश को चला जाए तब यहोवा ने समंदर में एक प्रचंड आंधी चलाई और समंदर में बड़ी आंधी उठी यहां तक की जहाज तूटने पड़ था तब मला लोग डर कर अपने देपता की दुहाई देने लगे और जहाज से जो वैपार की सामगवी थी उसे समंदर में फैकने लगे की जहाज हलका हो जाए प्रंतू योना जहाज के निचले भाग में उतर कर सो गया और गहरी नीद में पड़ा हुआ था तब मा जी उसके निकट आकर कहने लगे तु भारी नीद में पड़ा हुआ क्या करता है उठ अपने देपता की दुहाई दे सम्भव है कि ईश्वर हमारी चिंता करे और हमारा नाशना हूँ योना भेजा हुआ बविश्वक्ता था परमेशा की तरफ से उसने समझ लिया कि ये परमेशर इसको नस्ट नहीं करना मांगता दंड नहीं देना मांगता क्योंकि नीन में नगर इस्राइल का दुश्मन था शक्त्रू इसने सोचा था कि परमेश्वर मुझे नहीं देख पाएगा और मुझे नहीं देखेगा कि मैं कहां जा रहा हूँ और ये जाकर उस बड़े समुन्दर में जो बहुत बड़ा जहाज था उसके नीचे हिस्से में जाकर सो गया परमेशर ने कहा कि मैंने तो इसको वहां जाने के लिए भेजा था नीनमे नगर को ये कहां जा रहा है परमेशन ने भी उस समंदर में बहुत बड़ा तुफान भीजा लहरें उपर उठने लगें जहाज डगमगाने लगा मल्ला डर गए और उन्होंने सोचा कि ये शायद व्यपार का सामान इसमें भरा हुआ है उसके भारी पन से ये जहाज बहुत हिल रहा है उन लोगों ने बैपार का सामान फैकना शुरू कर दिया लेकिन वो तुफान शान्त नहीं हुआ वो तुफान और टेज होने लगा लेकिन जब मल्ला होंने बहुत कोशिश की नीचे जाके देखा नीचले हिस्से में जहाज के तो ये सो रहा था इसने कहा अरे तु यहां सो रहा है हम लोग तो बहुत डर के मारे परेशान है और परमेशर की दुहाई देने लगे यहां पर एक चीज को बताया है कि वो लोग अपने देवता की दुहाई दे रहे थे लेकिन उसके बाद भी यह तुफान शान्त नहीं हुगा लेकिन यह आदमी जो परमेशर के विषय में नहीं जानते थे सच्य और जीवित परमेशर के इनों ने योना से क्या कहा तु अपने परमेशर से प्रात्ना कर और वो तेरी प्रात्ना को सुने और यह तुफान शान्त हो जाए कितना बड़ा बिश्वास उन लोगों में आया जो आजकल के जमाने में यह बचन उनको जीवित सुनाया जा रहा है तो वो इसका बिरूद करते हैं लेकिन उन लोगों ने भी इस बचन पर परमेशर के जीवित बचन पर बिश्वास किया यानि परमेशर पर और उने ने कहा कि तू ऐसा कर कि तू मुझे समुन dir मैं फ्हांक दो यह ना थो जानता था क्यूवकि परमेशर का भिज़ा हुआ भविश्वक्ता था परमेशर की तरफ से था परमेशर की ओर से उसको ये सब पावर मिली हुई थी शक्तिया जैसे उसको उसने कहा कि फैंक दो तो मल्ला और डर गए परमेशर से प्रात्ना करने लगे कि इसके प्राण के नाश होने के बल्दे हमारा प्राण नाश ना हो और हमारे उपर किसी भी प्रकाहर की कोई भी आपत्ती ना आने पाए तो परमेशा तु हमें छमा करना है हम इस व्यक्ति को समुन्दर में फैकते हैं जैकिन उन्हों ने जैसे ही योना को समुन्दर में फैका समुन्दर शान ठो गया लहरें ठम गई तूफान बंद हो गया यह है परमेश्वर जीवित परमेश्वर का चमतकार यह है जीवित परमेश्वर की सामर्ग यह है जीवित परमेश्वर जो इतने बड़े चमतकार दिखाता है और जब जैसे योना को समुन्दर में फैका तो एक बड़ा मगरमच जो परमीश्वन ने उसके लिए ठहराया था उसको अपने मुँ में उसने निगल लिया आज तक देखा है किया मगरमच किसी आदमी को अपने पेट में जीवित रखता है मगरमच तो एकदम आदमी को खा जाता लेकिन यहाँ पर ये दर्शाया है परमीश्वन ने योना और मचली की घटना को जब परमेश्वर तीसरे दिन मुर्दों में से जीवित हुआ उसी प्रकार ये योना मगरमच के मुँ में तीन दिन तक जिन्दा रहा मरा नहीं था और तीसरे दिन मगरमच ने इस योना भविश्वक्ता को समुंदर के किनारे सूखी भूमी पर उगल दिया किस के द्वारा परमेश्वर के कहने के द्वारा मगरमच अपने आप तो नहीं उगल सकता जब तक परमेश्वर के हाथ में यह सब कुछ शक्ती है परमेश्वर जो चाहता है वो करता है परमेश्वर श्रेस्टि करता है जब वो किसी चीज को पुकारता है यदि वो चाहे तो इस जमीन, इस प्रत्वी को, आकाश को पुकारे तो उसके सामने वो पस्तित हो जाता है, क्यों? क्योंकि वो ही तो स्ष्ट्री करता है, हमें स्ष्ट्री करता कि अराध ना करना है, ना कि उसकी बनाई हुई चीजों की. ये योना, ये भविश्वक्ता था, परमेशन ने से कहा कि जा, तु वहाँ पर ये प्रिचार कर, कि आज से चालीस दिन में के बाद, ये तुम्हारा नगर, जिसमें तुम पाप से भरे हुए हो, नस्ठ हो जाएगा. नीनवे के लोग कैसे थे, पापी थे, और दंड के आधीन थे, और दुस्ट तासे भरे हुए थे, लेकिन तब भी परमेशन ने उन पर तरस खाया, कि परमेशन का ये बचन सुनेंगे, उनको मौका दिया, उनको समय दिया, उनको अफसर दिया, कि ताकि ये ना कहें कि कोई इनसान की हमें परमेशन ने मौका ने दिया. आज हमारा जीवित परमेशन हम सब को भी ये मौका, ये समय, ये अफसर दे रहा है, कि हम भी अपने चाल चलन को बल दें, हम भी अपने हिर्दे को शुद्ध और पवित करें, क्योंकि ये पवित्ता, ये शक्ति वास्तम में पवित्ता में ही होती है. यदि हम अपने आप को पवित्त बनाएंगे, तो परमेशन भी ये शक्ति अपने द्वारा, अपने बंदे के द्वारा, अपने दास और दासी के द्वारा दिखाएगा, कि वास्तम में कितनी सामर्थ परमेशन ऐसे व्यक्ति को देता है, जो अपने आप को पवित्त बनात योना ने परमेशन की आग्या का उलंगन तो किया लेकिन परमेशन ने उसको छूड़ा नाए ओरमेशन ने उस समूंदर में भी उसको पकड़ लिया, और मगरमच ने जब उसको निगला तो उसको हुकम दिया परमेशन ने कि इसको उगल लेकिन इस मगर मच के पेट में ये योना परमेशर की दुहाई देता रहा फ्रात्ना करता रहा कि वो मेरी पुकार को सुने और मुझ पापी पर दया करें उसने सोचा कि परमेशर मुझे देख नहीं पाएगा आज भी इंसान ये सोचता है कि हम कोई भी पाप कर ले हम किसी की बुराई कर ले हम किसी के घर में चोरी कर ले हम किसी के साथ अत्याचार करें तो ये उसकी ना समझी है ना समझी है क्योंकि परमेशर इसका हिसाव बहुत देर में लेता है परमेशन ने खुद कहा है कि मैं दुस्ट के मरने से प्रसंद नहीं होता मैं तो इस से प्रसंद होता हूँ कि वो अपना मन फिरा ले उसी प्रकार से इस नीनवे लोगों को मौका दिया कि वो पश्यताब करें और उसकी अग्यानता थी जैसे कि इनसानों की अग्यानता है वो सोचते हैं कि ये प्रत्वी पे जो जीवन है इस जीवन में हम जो बुरा काम करेंगे और लोगों के साथ अत्याचार करेंगे परमेशन तो कोई देखी नहीं रहा है और हम जो कर रहे हैं प्रत्वी पे बहुत अच्छा काम कर रहे हैं लेकिन उसका हिसाब मरने के बाद परमेशर उससे लेगा लेकिन परमेशर का प्रेम देखें कितना महान हैं कितना गहरा है उसकी उचाई को उसके प्रेम की उचाई को हम छू नहीं सकते क्योंकि हमारे हिर्दे में इतना सा भी प्रेम नहीं है दूसरों के प्रती हमारे हिर्दे में दूसरों के प्रती वो प्रेम नहीं है जो हम उसे अच्छी तरह दीनता और नम्रता से बोल ले और उसे परमेशर की सामर्द के विशे में नहीं पता था लेकिन जब उसने देखा कि वास्तम है परमेशर ने मुझे नहीं छोड़ा और मैं परमेशर से छिप नहीं पाया तो दूसी बार परमेशर का बचन इस योना के पास मौचा कि तु नीन में नगर को जा और ये प्रचार कर कि तुम लोगों अपने पाप से फिरो क्योंकि तुम बहुत क्रूर हो अगर तुम अपने पाप से नहीं फिरोगे अपने दुस्टता से नहीं फिरोगे तो तुम नाश हो जाओगे मैं तुम्हें चालीस दिन का समय देता हूँ और परमेश्वन ने दिया, परमेश्वन ने जब समय दिया, तो वहां के लोगों को, वहां के राजा को देखे, जब राजा ने ये सस्मचार सुना, तो उसने डिंडोरा पिटवाया, पूरे इस शहर में, और कहा, क्या मनुष, क्या पश्यू, क्या पक्षी, क्या गाय, बैर, सब खाना नहीं खाएंगे, और ना पानी पीएंगे, चाज छोटा ही बच्चा क्यों ना हो, सब लोग अपने कपड़ों को तार कर टार्ट को पहनें, टार्ट और राग के उपर बैठें, और परमेश्वर की दुखाई दें, और ये डिनोरा जब पीठा गया तो एक- मनुष ने इस राजा की आग्या का पालन किया, और राजा की आग्या का पालन करते हैं, तो उनके अंदर परमेश्वर का भय आ जाता, और इस राजा को देखें, राजा ने भी अपने जो एक राजा जो कपड़े पहनता है, उसने भी अपने उस शाही कपड़ों को उतारा और टाट पहन के राक पे बैढ़ गया क्या कोई ऐसा राजा कर सकता है? नहीं क्योंकि राजाओं में बहुत घमंड गुरूर होता राजा को तो छोड़िये एक आदमी के अंदर इतना घमंड और गुरूर होता कि वो अपने आगे किसी इंसान को इंसान नहीं समझता उसमें इतना घमंड होता है कि वो जो चाहे वो कर सकता लेकिन इस राजा से हम तुलना करें कि ये राजा परमेशर का बचन सुनकर एक दम तयार हो गया उसने ये नहीं देखा कि लोग मुझसे क्या कहेंगे कि ये राजा जिसके हाथ में फूरा देश उसके अंडर में होता है उसकी हसी उड़ाएंगे नहीं लेकिन उसने अपने मन को बदला और उसने कहा कि तुम लोग परमेशर की दुहाई दो चिला चिला कर परमेशर हमारी दुहाई जब सुनेगा तो हो सकता है वो हम पर तरस खाए और अपने मन को बदल ले यानि दंड़ना दे और राजा ने लोगों से कहा कि जो तुम उबदर्ब कर रहे हो जो पाप कर रहे हो उससे अपने मन को फेल लो आज भी ये बचन हम लोगों से बात चीत कर रहा है आज ये बचन संसार के एक एक आदमी से बात कर रहा है कि हम सब को अपने मनों को बदलना है अपने दिल और दिमाग को बदलना है अपने घमंड और गुरूर को मिट्टी में मिला देना है क्योंकि हमारे अंदर क्या सामर्थ है इंसान मिट्टी का बना हुआ है मरेगा तो मिट्टी में मिल जाएगा क्या इंसान के पास मन्ने के बाद कोई सक्ती है केवल तो वो अपने अभी घमंड में फूल रहा है क्योंकि ये घमंड परमेशर को पसद नहीं है और परमेशर तो आप जानते हैं दयालू है परमेशर हम लोगों पे दया करता है अगर दया नहीं करता आप अपने मन को टटो ले देखें जाने और समझें हम सब इस दुनिया के लोग कितने पाप कर रहे हैं अभी तक और उस पाप में बड़ी ही गहराई से डूबे हुए हैं उनकी आखें होते हुए अंदी हैं उनकी आखें होते हुए उन्हें कुछ इखाई नहीं देता वो यह समझते हैं कि मैं जो यह कर रहा हूं बहुत अच्छा काम कर रहा हूं मैं अपना बदला लोगों से ले रहा हूं लेकि नहीं वो आदमी बदलते नहीं है वो आदमी अपने मनों को नहीं बदलते लेकि परमेश्य का बचन कहता भजन सहिता एक सो 19 और 105 कि तेरा बचर मेरे पाउं के लिए दीपक और मार के लिए उज्याला है। यह वो परमेशर है। मार, सत्य और जीवन वो ही है। ऐसा इस दुनिया में कोई भी जीवित व्यक्ति पैदा नहीं हुआ और नहीं होगा। जो ऐसा मार्ग, अच्छा मार्ग, सत्य मार्ग हम लोगों को दिखाए। ऐसा कोई व्यक्ति आज तक पैदा नहीं हुआ। और नहीं किसी व्यक्ति ने ये थावित किया है कि वो ईश्वर। इश्वर केवल एक है यानि हमारा जीवित परमेशर प्रभु येश्यु मसी जिसने ये कहा कि हा मैं परमेशर हूँ। और बास्तव में बास्तविक शक्ति पवित्ता में हैं ऐसा जीवन दायक सोता आपको कहा मिलेगा। वो जीवन का सोता जो जीवन आपको निरंतर देता जा रहा है वो सोता आपके पास तक बहता हुआ आ रहा है। लेकिन इंसान इस सोते को समझ नहीं पा रहा है। वो इनसान को, वो आपको, वो मुझे जीवन देना चाहता है, आदमी अभी भी अपने इस पास्तिविक पाप में डूबा हुआ है, इनसान अपने हिर्दे को टटोले, कि अभी तक हमने जो पाप किये हैं, इन पापों को हम अपने से त्याग दें, जूट न बोले, चोरी का पैसा ना चुराएं, बर्वाद ना करें, और जिस काम के लिए परमेशन ने वो पैसा दिया है, जिस काम के लिए हमें नौकरी पे लगाया है, उस काम में हमें इमानदारी बरतना है, यह है पवित्रता, यह प्रभु येशु ही जगत की जोती है, यह जोती आप पर चमक र आपको बत्ताना चाहती है यह जोती प्रभु येश्यु कि तुम अपने जीवन को परमेश्वर की पवित्ता से हरा भरा करके रखो तुम परमेश्वर की पवित्ता से सच बोलो तुम जीवन की उस जोती के सामने अपने पापो को सिकार कर लो जैसा कि जैकई ने अपने पापों को सिकार किया था कि प्रभू यदि मैं किसी से ले लेता हूं वो चुंगी लेने वाला मनुष्था तो मैं उसको चौंग ना फेर देता इसने अपने पापों का अंगिकार किया परमेश्वन ने कहा कि वास्ताम में ये इनसान है अंदर सच्चाई, पवित्ता, इमानदारी और दीनता नंब्रता होना चाहिए। योना ने उलंगन जरूर किया था परमेश्वर की आज्या का, लेकिन वो भाग नहीं पाया। आज इंसान भाग रहा है परमेश्वर से दूर, तू कब तक भागेगा। जब परमेश्य का बचन इंसान की निकट आता है तो उसको बड़े तन से, मन से सुनना चाहिए। और उस पर अमर लाना चाहिए। अपनी बोली को हम सुधारे हैं, अपने हिर्दे को हम सुधारे हैं, अपने बेई मानी को हम सुधारे हैं, अपने माता पिता से कोई भी बात ना छिपाएं, अपने शारिरिक माता पिता के प्रतियरी हम आग्याकारी रहेंगे, तो हम अपने आत्मिक पिता के साथ भी आग्या कारी बने रहेंगे इस उद्देश से परमेश्वन ने योना को ये सिखाया था कि तू जा और नीन में नगर में जाके ये प्रचार कर आज ये प्रचार केबल नीन में नगर के लिए ही नहीं दिया गया इस नीन में नगर को सुधानने के लिए ये बचन पुरे संसार के कि है प्रभु, तो हमें छमाकर हमें किसी ने इस बिशय में नहीं बताया, आज परमेश्वर का जीविद बचन इस दुनिया के कौने कौने में पहुंच रहा है, और बताया जा रहा है कि हम परमेश्वर के प्रति समर्पन करते हैं, परमेश्वर से अपने पापों को ना छुपाएं, परमेश्वर से किसी बात को ना छुपाएं, वलकि परमेश्वर के हम जाने योग बने सामने, परमेश्वर के, क्या आज हम इस चीज को अपने हिर्दे में दर्दा के साथ लेते हैं, क्या आज हम तयार हैं, परमेश्वर से तु छमा कर। और आज से हम ये विश्वास करते हैं कि हम कोई भी पाप नहीं करेंगे किसी की बुराई नहीं करेंगे और किसी के पैसे की चोड़ी नहीं करेंगे किसी की हसी नहीं उड़ाएंगे किसी से घमंडवरी बात नहीं कहेंगे हाँ प्रभू तु हमें दीनता नमता के निकट और ले चल योना तो था लेकिन योना के अंदर केवल एक चीज की कमी थी वो चाहता था कि परमेशे का बचन तो ये कहता है कि इस्राइलियों को साथ को बफ़ादारी से रह तो फिर ये निन्मे नगर के लोग इस्राइलियों के दुश्मन क्यूं है क्यूं है दुश्मन इसलिए योना ने ऐसा किया योना चाहता था कि निन्मे नगर के लोगों को परमेशे दंड दे प्रभू ने क्या कहा है योना देख इस नगर में एक लाग और बीस हजार लोग ह क्या मैं उनको नस्ट कर दूँ नहीं मैं उन्हों मन फिराओ का समय देता हूँ और आज भी परमेश्वर इस दुनिया के लोगों को समय दे रहा है लगाता कि वो अपने मन को बदले अपने हिर्दे को बदले और परमेश्वर के सामने अपने पापों को स्विकार करें देखिए आपके जीवन कैसा हरा भरा कैसा प्रसंद कैसा आत्मिक बना रहेगा परमेश्वर ये कहता यदि हमने परमेश्वर को अपने हिर्दे में बसा के रख लिया है जहां भी अगर छोटा सा पाप आता है गुस्सा आता है घमंड आता है तो तुरंथ हम परमेश्वर से प्रात्ना करें और छमा मागें क्योंकि परमेश्वर का बचन जब आप अधिकाई से अपने हिर्दे में बोईगे तो बीज, अच्छा बीज, पवित्ता का बीज, सच्चाई का बीज और ये दीनता नम्रता का बीज आपके हिर्दे में उकता चला जाएगा और आपका जीवन और परिवार परमेश्वर की आशीश से दया से, किर्पा से हरा भरा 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 रहरा परमेश्वर ये कहता है येश्व ही तो जगत की जोती है येश्व हमें कभी नहीं छोडता येश्व हमें चाहता है कि हम उसके नजदीक बने रहे और हमारी भी एक्षा यही बनी रहे कि प्रभु येश्यू हमारे हिर्दे में अधिकाई से बना और फिर देखिए आपके हिर्दे की प्रसंता हिर्दे की प्रसंता और जीवन में उन्नती की प्रसंता कितनी आपके हिर्दे में आती रहेगी यदि आपके जीवन में आती रहेगी, आपके बच्चों के जीवन में आती रहेगी, आप अपने बच्चों को भी सिखाएगे, यदि आपके बच्चे में घमंध है, बेइमानी है, और आप में खुद बेइमानी है, तो बच्चे को क्या सिखाएगे, ये पैसा जो हम बेइम के दweyrा एकट्टा करते हैं । इस से हमारा जीवन नहीं कठने कां। इस से हमें पर्मेशर के सरग राजव मैर प्रवेश करने की अनुमति नहीं है। हम पर्मेशर के राजवेश्स में नहीं गुस्पाएंगे। हमारी जगा जो आदमी चोर हैं बैमान हैं शराबी है, घमंडी है, दूसरों पर हत्याचार करता है, हत्या करता है, वो सोच लेकि उनकी जगह कहां पर है, और परमेश्वर इतना गयालू है कि वो आपको निरंतर समय देता जा रहा है, लोग कहते हैं कि अभी परमेश्वर आ जाएगा, लेकिन परमेश्वर का बचन कौने कौने में एक एक इंसान के पास पहुंचेगा, तो उस समय परमेश्वर का जित्त दूसरा आगमन होगा, उस समय कोई प्रेम, कोई दया का समय नहीं होगा, उस समय न्याय का समय होगा, और प्रभू कहगा, हे तु मेरे सामने से दूस हड़ जा, और वो अपने लोगो को जो बिश्वासी हैं अपने साथ स्वर्ग राज में रखेगा प्रभू अपने बचन पर आशीश दे और आप चे उम्मीद है कि आप इस बचन को सुनके अपने हिर्दय को बदले और परमेश्वर की अगवाई में चलते चले जाए जय येशु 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 दरवार के आज के कारकरम के द्वारा प्रभू ने आपको आशीश दी होगी और टीवी स्क्रीन पर जो नंबर फलेश किये जा रहे हैं आप इस नंबरों पर फोन करके अपने लिप्रातना करा सकते हैं और प्रभू येशु मसी आपको आशीश और बरकते हैं जय येशु प्रभु मुझे ले चल सत गुरु पास सत गुरु में है आनंद का वास प्रभु मुझे ले चल सत गुरु पास सत गुरु में है आनंद का वास